खारगे जी, केसी वेनू गोपाल जी, नाना पटोले जी, विजेव अधितवार जी, सुशिल कुमार सिंदे जी, पृत्वी राज चोहान जी, अशोक चोहान जी, वर्षा गायकवाट जी, स्टेज पे बैटे सीनियर नेता, मलेज, पार्टी के प्यारे कारे करता, आप सब का यहाँ बहुत-बहुत स्वागत, नमस्कार, मोदी जी आये थे, तो उन्होंने कहा, कॉंग्रेस मुक्त भारत, यादे आपको न रह, अब दुनिया का सुपर पावर जो था, इंग्लैंड था, वो कॉंग्रेस मुक्त भारत नहीं कर पाया, मोदी कैसे करेगा? मतलब जो दुनिया का सुपर पावर था, जो आज अमरीका है, उस समय इंग्लैंड था, वो कॉंग्रेस को मिटा नहीं पाया, उल्टा कॉंग्रेस ने उसको मिटा के बाहर भगा दिया, और मोदी जी सोचते हैं, कि उनका और अध्यानी जी का रिष्टा कॉंग्रेस को मिटा देगा, मतलब सोचते हैं, कि अध्यानी जी का पैसा, कॉंग्रेस पार्टी को मिटा सकता है, आप में देखा होगा, कल, दो फाइनेंचल, दुनिया के सबसे बड़े फाइनेंचल न्यूस पेपर्स ने कहानी लिखी, शरुम की बात है, कहानी में लिखा था, एक बिलियन डॉलर हिंदुस्तान से अलग-अलग देशों में गया, वहाँ से वापिस आया, अकबार में लिखा था, कि मोधी जी का, अदानी जी के साथ, बहुत करीब रिष्टा है, पुराना रिष्टा है, पुरान रिष्ट समझ रहा है, सिस्टम बहुत सिंपल है, पैसा इधर से जाता है, अदानी जी की शेर प्राइस बढ़ाई जाती है, पैसा वापिस आता है, और उसी पैसे से अदानी जी, हिंदुस्तान का इंफ्रस्ट्रक्चर, हिंदुस्तान के एरपोट, मुंबई का एरपोट अब यहां पर सोच रहे हैं, पता नहीं कौन सा सपना देख रहे हैं कि यहां आके दारावी में तमाशा करेंगे कि देखें मतलब इनको इनको धारावी क्या है धारावी के लोग कैसे इनको अभी तक समझ नहीं आई बात कि यह थोड़ी देर में यह थोड़ी देर में कॉंग्रेस पार्टी इनको समझा देर कि धारावी है क्या जो सच्चा हिंदुस्तान है जो जमीन का हिंदुस्तान है जो गरीबों का हिंदुस्तान है ये सोचते हैं उसको मिटा जा सकता है नहीं मिटा जा सकता गलत फेमी में है थोड़ी से मैं आपकी बात करना चाहता हूं लोग कहते हैं मीडिया में कहते थे कि देखें कॉंग्रेस पार्टी में कोई दम नहीं है अगर कॉंग्रेस पार्टी में दम नहीं है तो करनातक में बीजेपी की पिटाई किस ने की उनको वहाँ साफ किस ने किया यहाँ पे महराश्ट्रा में कौन सी पार्टी खड़ी हुई है हमारी पार्टी तो नहीं तूटी न क्यूं कि देखो आप विचारधारा की पार्टी हो आप मैं आपको बताता है आप विचारधारा की पार्टी हो विचारधारा की पार्टी में और दूसरी पार्टी में क्या फरक होता है अगर हमने आप में से खुन निकाला आपके हाथ में से निकाला आपके आप में से निकाला तो उस खुन का टेस्ट करेंगे हम तो उसमें DNA एक ही मिलेगा और वो किसी ते डरता नहीं है वो गवराता नहीं है उसको दो तीन लाधी मारो वो कहता है भगया और मारो मुझे ये कॉंग्रेस पार्टी का कार्य करता है और ये आप चाहो ना चाहो ये आपका खुन है पुई ये बबबर शेर बबबर शेर की पार्टी है इसमें शेरनिया भी है इसमें शेरनिया भी है बगर बबर शेर भी है और ये किसी से डरते नहीं है मैंने देखा है मैंने देखा है ये ये डर्ट उसको लगता है मैं आपको बताता हूँ कॉंग्रेस पार्टी से डर नरेंद्र मोधी को लगता है RSS को लगता है BJP को लगता है और यहाँ पर आप देख लेना महराश्ट्रा में सफाई होने वाली इनकी BJP की और अभी क्या है देखिए तलेंगाना में राजिस्तान में मध्य प्रदेश में 36 गड़ में जो करनाटक में हुआ है वही यहाँ होने वाला है और पिर उसके बाद नैशनल इलेक्षिंज में जो इंडिया अलायंस है वो BJP को हराने जा रहा है चाहें मीडिया कुछ भी कह ले चाहें हिंदुस्तान के सारे के सारे इंस्टिटूशन को कंट्रोल करें कुछ नहीं फरक पढ़ने वाला है कॉंग्रेस पार्टी चुनाओं को जीतने वाली है और जीतेगी क्यों ठीके सीनियर नेताओं की जगे होती है तो आप जानते हो होती है ना मगर हमारी पार्टी को हमारा कार्यकर्टा जिताता है और अगर इस पार्टी में एक कमी है जिसको सही करना है तो जो कार्यकर्टा हमारे ले खुन पसीना देता है उसको सबसे पहले रिवार्ड मिलना चाहिए और ये देखे ये ये हमारे बीच में जो रिष्टा है कंग्रेस कार्यकर्टा है हमारे नेता है मैं हूँ कार्गेजी है हमारा रिष्टा दूसरा है बीजेपी का रिष्टा दूसरा है आरेसेस का रिष्टा दूसरा है हमारा जो रिष्टा है प्यार का मोहबत का परिवारिक रिष्टा है और हम नफरत के साथ हिंसा देजात काम नहीं करते हैं हम अपने दुश्मन के घर में जाके उनके घर में जाके उनके नफरत के बाजार के अंदर हम महबत की दुकान कुल देते हैं और यह हमारा तरीका है यह हमारा तरीका है आप देखिए कभी मौका मिलेगा कॉंग्रेस पार्टी को पार्लमेंट में तो दिखाते नहीं है आपने देखा होगा मगर अगर एक जलक फिक जाए मौका मिल जाए एक सेकंड के लिए वो दिखा दें तो आप देखना हमारे पार्टी वाले जो होते हैं वो मुस्कुराते हैं हसी मजाग करते हैं अब देखना पार्लमेंट में देखना और जो बीजेपी आरे से वाले होते हैं वो नरेंदर मोदी जी ऐसे बैठते हैं और उनके पीछे लाइन लगी रहते हैं वो भी ऐसे बैठते हैं कि गल्ती से भी मुस्कुरा ना लें पता नहीं क्या हो जाएगा मोदी जी मार देंगे आरे सेस वाले मतलब चड़ी पहना के लाठी पकड़ा देंगे मतलब उनको उनको जिन्दगी जीना नहीं आता है वो सब सब घर से बाई आते हैं मैंने एक दिर अपने कारे करता उसे पूछा देखिए आपने आप में से सो दो सो लोग थे मैंने उनसे पूछा वह एक बात बताओ आप में से कितने लोग घर छोड़के भागे मैंने पूछा 110-120 लोग थे एक लड़के ने आत उठाओ मैंने का अच्छा एक बात बताओ भागा था मगर वापस आया कहता है हां मैंने का क्यूँ पापा और मेरे पापा और मा मुझसे प्यार करते हैं मुझे दर्द हुआ इसलिए मैं वापस गया कि अब आप एक कांद कीजिए कि किसी भी आरे से इसके कार्यकरता से पूछ लीजिए सो का गुरूप होगा तो उससे पूछ लेज़े भाईया आप एक बात बताओ आप में से कितने लोग घर चोड़के भागे सारे हाथ उठा देंगे पिर सब भागे फिर पूछना भाईया वापस कितने गए एक हाथ नहीं उठाएगा क्यों कि इनको पहले से नफरत इनके दिल में डाली जाती है हमारे दिल में दूसरे लोगों के लिए महबत है प्यार है इजड़ ए रिस्पेक्ट है उनके दिल में नफरत है बड़ी मुसीबत है अब हम कुछ कर नहीं सकते अब अगर नफरत को मिटाना हो जैसे माननी लिए आपके दिल में नफरत है मैं उसको नफरत से मिटा सकता हूँ गया सवाल ये उठता मैं मतलब सो साल लगा दू अगर इनके दिल में नफरत है ये मुझसे नफरत करते हूँ मैं इनसे नफरत करूँगा नफरत कभी नहीं मितेगी मगर अगर इनके दिल में नफरत है तो मैं इनके पास चला गया मैं गले मिल गया का वही यह बात क्या है इतने गुश्षे में क्यूं हो नफरत क्यूं है तोड़े सा प्यार दिखा दिया नफरत मिट जाएगी सही जात है न तो उंका काम नफरोत करने का है हमारा काम मुठबत करने का है उन से नी उनको भी भी जोडना मतलब हमारे यहां पर तो मतलब मुठबत की दुकान कुली ही है सुपर मार्केट कुला हुआ है मगर हमें इनके वाजार के अंबring घुछना है उनके घरों में जाना है और उनके घरों के अंदर मौपत की दुकान को लिए यह आपका काम है प्यार से मुझे बहुत अच्छा लगता है आप से यहां है मौका मिला है बात करने का बहुत अच्छा लगता है मुझे ऐसे लगता है कि मैं अपने घर में बैठा हूँ जैसे मैं मां से प्रियंका से बात करता हूँ वैसा ही लग रहा है कि देखो मैं घर आया हूँ परिवार से बात कर रहा हूँ कर और और आप लोहों के बिना मैं बता देता हूँ आप लोगों के बिना यह पार्टी नहीं चल सकती है कि आपके ड्रामें भी होते हैं वह भी मैं जानता हूँ हर परिवार में कोई रूद जाता है crying drama कर लेता है वो हमारा सिस्टम है, थोड़ा-थोड़ा ड्रामा चलता है हमारा, कोई बड़ी बात नहीं है, कोई उदास हो जाता है, कोई गुस्सा हो जाता है, वो हमारा सिस्टम है, मगर चुनाव के समय, मिलकर काम करना है, ठीक है, और जब भी आप चाहो, मुंबई मुझे बहुत अच् ~~~~:" है ये ये कॉंगर्स पार्टी का जब में भारत जोड़ यात्रा में चला मुझे बात समझ आ गई। जैसे जो आतम होता है नो उसमें नकलियस होता है नुकलियस सुना अब nukle92 ये महराष्णा जो कंग्रेस पार्टी का नुकलियस है यहां से शुरू हुई है तो अगर इसको अगर इसको मजबूत बनाना है तो यह यहीं से होगा आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू जहिन